नवस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चीरपरिचित दोस्तु पस्तित्वा आप सभी की सिवा में एक बहदी महतोपून जानकारी को लेकर के जिहाँ बर्गत के दूद के फायदे जानकर आप हैरान रहे जाएंगे यह आज का हमारा topic आप सभी के लिए क्या आप जानते हैं कि बर्गत यानि कि वट वरिख्ष का पेन सैक्डों रोगों की अचुक दवा भी है बर्गत का पेन हिंदू संस्कृति में वट वरिख्ष यानि कि बर्गत का पेन बहुत महत्वर रखता है इस पेन को त्रिमूर्ति यानि के ब्रह्मा, विष्णू, महेश का प्रतिक माना जाता है शास्त्रों में वटवरिक्ष के बारे में विस्तार से बताया गया है वटवरिक्ष मुक्ष प्रद है और इसे जीवन और मिरित्यू का प्रतिक माना जाता है जो व्यक्ति दो बट वरिक्षों का वीधिवत रोपन करता है वो हम रित्यू के बाद शिव लोग को प्राप्त होता है इस पेण को कभी नहीं काटना चाहिए मान्यता है कि नहीं संतान दमपती बरगत के पेण की पूजा करें तो उन्हें संतान प्राप्ती हो सकती है और महेश हैं हमारे वेदों में वैसे ही ये त्री मूर्ति यानि की तीन पेण होते हैं जो दिन रात ऑक्सिजन देते हैं वटब्रिक्ष पीपल और पाकड जिहां ये तीन पोधे होते हैं जो दिन रात ऑक्सिजन देते हैं इसलिए इन्हें जिवन दाई कहा जाता है इस्वर क रूप माना जाता है अब आईए जानते हैं इसके लाफों के बारे में आग से जल जाना जिहां दही के साथ बढ़ को पीस कर बने लेप को जले हुए अंग पर लगाने से जलन दूर होती है जले हुए अस्थान पर बर्गत की कपूल या कुमल पत्नों को गाय के दही में पीस कर लगाने से जलन कम हो जाती है बालों के रोग बर्गत के पत्नों की बीस ग्राम राख को सो मिली लिटर अलसी के तेल में मिला कर मालिश करते रहने से सिर के बाल उगाते हैं बर्गत के साथ कोमल पत्नों के रस में बराबर मात्रा में सरसों के तेल को मिला कर आग पर पका क गर्म कर लें इस तेल को बालों में लगाने से बालों के सफिरोग दूर हो जाते हैं पचीस पचीस ग्राम बर्गत की जड़ और जटा मांसी का चून 400 मिली लिटर तील का तेल तथा दो लिटर गिलोए का रस को एक साथ मिला कर धूप में रख दें इसमें से पाने सूख जान पर तेल को छानने इस तेल की मालिश से गंजापन दूर होकर बाल आ जाते हैं और बाल जड़ना बंद हो जाता है बर्गत की जटा और काले तिल को बराबर मात्रा में लेकर खूब बारिक पीश कर सिर पर लगाएं इसके आधा घंटे बाद कंखी से बालों को साफ कर उपर से भांगरा और नारियल की गिरी दोनों को पिसकर लगाते रहने से बाल कुछ ही दिनों में घने और लंबे हो जाते हैं नाक से अगर आपके खून बह रहा हो तो तीन ग्राम बर्गत की जटा के बारिक पाउडर को दूद की लसी के साथ पिलाने से नाक से खून बहना कड़े हरे शुष्क पत्तों के 10 गराम दुरदुरे चुन को एक लिटर पानी में पकाना है चोथाई बच जाने पर इसमें एक गराम नमक मिला कर सुबह शाम पीने से हर समय आलस्य और निंद का आना कम हो जाता है अगर आपको जुकाम लग गया हो तो बर्गत के लाल कुमल पत्तों को चाया में सुखा कर पीस कर रख लें फिर आधा किलो पानी में इस पाउडर को एक या आधा चमच डाल कर पकाएं पकने के बाद थोड़ा सा बचने पर इसमें तिन चमच शक्कर मिला कर सुबह शाम चाय की तरह पीने से जुकाम और नजला इत्यादी रोग दूर हो जाते हैं और सिर की कमजोरी ठीक हो जाती है हरे रोग है अगर आपको तो दस ग्राम बर्गत के कुमल हरे रंग के पत्तों को 150 मिले लिटर पानी में खूब पीसकर चान कर उसमें थोड़ी मिश्री मिला कर सुबह शाम 15 दिन तक सेवन करने से दिल की धड़कन समान्य हो जाती है बर्गत के दूद की 4-5 बूंदे बताशे में डाल कर लगभग 40 दिन तक सेवन करने से दिल के रोग में लाव मिलता है यानि कि आपका ब्लड सर्कुलेशन पूरी बोड़ी में सही हो जाता है जहां दोस्तों तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के करेंगे और बहुत ही महतोपूर्ण जानकारी को लेकर के तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों